नमस्कार,आदाब, सत् श्री अकाल, राम राम, खम्मा घणी दोस्तों, मैं रजनी स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल The Success में। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। तो कल दोस्तों मैं 50 वर्ड्स का क्वेश्चन लेके आई थी। तो वैसे मैं एक दिन छोड़ के एक दिन क्वेश्चन लेके आती हूँ, लेकिन मैंने सोचा कि 100 वर्ड्स का नहीं लाए तो एक और 50 वर्ड्स का, आज संडे है, मैं फ्री भी हूँ, तो मैंने सोचा कि एक और क्वेश्चन बना लेते हैं, आप लोगों से शेयर करते हैं। तो क्वेश्चन के नाम से और टैगलाइन से पता चल ही गया होगा, क्वेश्चन हमारा है महामारी रोग अधिनियम। देखो दोस्तों, हमारा इंटरव्यू था तब से कोरोना चल ही रहा है, मतलब कोरोना तो चल ही रहा है, है ना। तो उस टाइम हमारा इंटरव्यू था, हमने खूब पढ़ा था ये, क्योंकि जब शुरू शुरू में कोरोना आया और कोरोना के लिए नए नए रूल्स बनने लगे तो ये ये अधिनियम बहुत ज़्यादा चर्चा में था, है ना। और ऑब्वियस सी बात है कि कोरोना के बाद में अब एग्ज़ाम्स लग रही हैं, तो आप सबने देखा ही होगा हर एक एग्ज़ाम में कोरोना से क्वेश्चन आ ही रहे हैं और हमारी मेंस में नहीं आए ऐसा पॉसिबल भी नहीं है, है ना, क्योंकि हमारी मेंस में तो ज्वलंत मुद्दे लिखे हुए हैं, तो वैसे भी मेंस में आने ही आने हैं। तो महामारी रोग अधिनियम के बारे में हम पढ़ लेते हैं कि पहले क्या था, हमने तो बहुत पढ़ा था और हमसे लगभग हर एक मॉक में पूछा भी जाता था महामारी रोग अधिनियम के बारे में क्या था, अब क्या चेंजेस किए गए हैं, क्या इससे प्रभाव होता है, फलान ढिकान पूछे ही जाते हैं ना। तो इंटरव्यू है अगर किसी का, किसी एग्ज़ाम का, तो भी इम्पोर्टेंट हो सकता है। और बाकी आपको पता ही है, वैसे मैंने इतने सारे इंटरव्यू कवर किए थे, अगर आप लोग मेंस क्वालिफाई कर लेते हैं तो मेरे चैनल पे इस बार के बहुत सारे इंटरव्यू कवर किए हुए हैं कि आरपीएससी क्या पूछती है, है ना, वो सारे कवर किए हैं, तो आप लोग उधर भी जाके देख सकते हैं कि क्या पूछती है आरपीएससी इंटरव्यू में, ठीक है। तो आज चलते हैं महामारी रोग अधिनियम। अगर आएगा तो 50 वर्ड से ज़्यादा का नहीं आ सकता, ये 100% श्योर है, क्योंकि बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं देंगे इसमें, है ना। लेकिन ये है कि हाँ, इसी में अगर कुछ सुझाव सलाह मांग ले कि महामारी रोग अधिनियम किस तरह से नाकाफ़ी सिद्ध हुआ, इसमें आपकी तरफ से क्या सुधार किए जाने चाहिए, ऐसा कुछ क्वेश्चन बना देते हैं तो हो सकता है 100 वर्ड्स का देते हैं, अदरवाइज इतने का ही देंगे, क्योंकि पुराना अधिनियम है। अब इसमें बस संशोधन किए गए हैं और एक नया पेंडेमिक आया था, तो इस वजह से यह चर्चा में रहा था, ठीक है। तो भारत में महामारी से निपटने के लिए महामारी रोग अधिनियम 1897 लागू किया गया। कब लागू किया गया था भाई? 1897 में। अब 1897 का मतलब समझ रहे हैं आप, अंग्रेजों के ज़माने में लागू किया गया था यह अधिनियम। तो फिर आपको ये भी लग रहा होगा कि यार अंग्रेजों के ज़माने में भी कोई महामारी आई थी क्या? तो जी बिल्कुल आई थी। और कौन सी महामारी आई थी और ये रोग क्यों, मतलब इतना बड़ा अधिनियम उस ज़माने में लगा दिया कि अब तक चल रहा है, तो क्या महामारी आई थी और क्यों इसे चेंज नहीं किया गया, है ना, और क्या ये अभी भी वैसा कि वैसे चल रहा है? तो वो सारी चीज़ें आज हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं। तो देखो, ब्रिटिश काल में जब बम्बई स्टेट में बुबोनिक प्लेग ने महामारी का रूप लिया था तब यह लागू किया गया था। तो भाई 1897 के आसपास क्या हुआ था, बुबोनिक प्लेग आया था। प्लेग आपको पता ही है कि वो चूहे द्वारा जो बीमारी फैलती है, और पहले क्या होता था, इन्फेक्शियस बीमारी, इलाज तो था नहीं, और लोगों के मतलब थोड़ी सैनिटेशन की भी कमी थी, शौचालय वगैरह होते नहीं थे, गंदगी बहुत ज़्यादा रहती थी, तो एक बीमारी बहुत ज़्यादा इन्फेक्शियस अगर कोई बीमारी है तो बहुत जल्दी फैलती थी और गांव के गांव ख़त्म हो जाते थे। हम अपने दादा वगैरह से सुनते ही हैं ना कि कोई भी बीमारी आ जाती तो गांव के गांव ख़त्म हो जाते थे। तो उन्हीं में से एक था बुबोनिक प्लेग और यह फैला कहाँ था? बम्बई। आज का जो मुंबई है वो पहले बम्बई बोला जाता था, तो बम्बई स्टेट में यह फैली थी और तब बम्बई स्टेट में यह लागू किया गया था महामारी रोग अधिनियम। यहाँ रोग लगा लेना भाई, फुल नेम इसका महामारी रोग अधिनियम है ना। तो महामारी रोग अधिनियम कब लागू किया गया था? अठारह सौ सत्तानवे में, ठीक है। अब हाल ही में कोविड नाइन्टीन से निपटने हेतु सर्वप्रथम मार्च 2020 में संपूर्ण भारत में यह पहली बार यह अधिनियम लागू किया गया। देखो तब तो यह सिर्फ बम्बई स्टेट में ही लगाया गया था महामारी रोग अधिनियम। इसके बाद में एक दो महामारियां और आई हैं जिसकी वजह से कभी यह गुजरात में लगाया, कभी कुछ, लेकिन पहली बार पूरे देश में कोविड नाइन्टीन जब आई तब मार्च 2020 में पहली बार यह अधिनियम पूरे देश में लगाया गया। इसलिए यह अधिनियम चर्चा में आया था क्योंकि पूरे देश में यह अधिनियम लग गया था, जो आज से पहले पूरे इंडिया में एक साथ कभी नहीं लगा था, ठीक है। तो ये तो हमने पढ़ लिया। आगे चलते हैं कि भाई क्या है इस अधिनियम में। तो अप्रैल 2020 में केंद्र सरकार ने महामारी रोग अधिनियम के अठारह महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे में संशोधन करते हुए स्वास्थ्य कर्मियों के साथ हिंसा को संज्ञेय और गैर जमानती अपराध घोषित कर दिया था। देखो दोस्तों, बहुत सारी घटनाएं जब कोरोना में ऐसी हुई थी कि शुरू में इतना डर था कोरोना का, और एक वर्ग विशेष में ये माना जाता था कि जब डॉक्टर्स जा रहे हैं वहाँ पे कैंप वगैरह हो रहा है, वो चेकिंग के लिए जा रहे हैं, टेस्ट लेने के लिए जा रहे हैं, तो उन पे कोई थूक रहा है, कोई पत्थर फेंक रहा है, तो ये बहुत ही संज्ञेय अपराध था। उस टाइम हम इतनी सेंसिटिव सिचुएशन से गुजर रहे थे कि डॉक्टर हमारे लिए भगवान से भी बढ़कर हो गए थे, ठीक है। और वो डॉक्टरों की आपने कितनी सारी तस्वीरें देखी होंगी कि वो डॉक्टर कैसे जी रहे हैं, कैसे मतलब कितने कितने दिनों तक वो अपने परिवारों से दूर थे और कितने ही डॉक्टर सेक्रीफाइस हुए हैं इस, इस मतलब कोरोना में। तो उन डॉक्टर्स पे अगर हम उस टाइम पे असली सिचुएशन को ना समझते हुए उनके साथ छेड़खानी कर रहे हैं, उनके साथ बदतमीजियां कर रहे हैं, तो इसको संज्ञेय अपराध माना गया था। संज्ञेय मतलब गंभीर अपराध माना गया था और इसलिए महामारी रोग अधिनियम अठारह सौ सत्तानवे में स्पेशली संशोधन किया गया था कि किसी भी स्वास्थ्यकर्मी, चाहे डॉक्टर हो, चाहे नर्स हो, चाहे वर्कर हो, वहाँ पे सफाई करने वाला जो भी हो, अगर उनके साथ में हिंसा की जाती है तो इस कृत्य को गैर जमानती अपराध घोषित किया जाएगा। तब यह अधिनियम ज़्यादा चर्चा में था। तो एक मोटी सी बात इसमें लिख सकते हो, बाकी तो मास्क लगाना और ये सब सोशल डिस्टेंसिंग वगैरह ये सब थोड़े बहुत थे ही, लेकिन बड़ा चेंज इसमें यही किया गया था, इस वजह से ज़्यादा चर्चा में आया था। और मूल रूप से इस अधिनियम में क्या था, तो मूल रूप से इस अधिनियम में महामारी प्रकोप से बचने के लिए यात्रा करने वालों का निरीक्षण करना, संक्रमितों का अलगाव करना और कोई अन्य प्रकार के प्रतिबंध जैसे कार्य शामिल किए गए थे। तो उस टाइम ये हुआ करता था कि जहाज से आते जाते थे लोग, जहाज मतलब पानी के जहाज से, तो पानी के जहाज से आने जाने वालों पर प्रतिबंध लगा दिया गया, उनको चेक करके जहाज में ही रोक लिया जाता था, प्रवेश नहीं दिया जाता था और संक्रमित जो पाए जाते थे उनका अलगाव कर दिया जाता था। और आज भी तो हमने यही किया है कि प्लेन्स वगैरह ट्रैवलिंग पे प्रतिबंध लगा दिया था, जो भी कोई पॉजिटिव मिलता था उनको अलग करते थे। तो ये सारे इस अधिनियम में लिखे गए हैं। तो थोड़ी मोड़ी सी बातें फिफ्टी वर्ड्स में हम इसके बारे में लिख सकते हैं कि भाई अधिनियम कब लागू हुआ, अधिनियम क्यों बना था, है ना, और अधिनियम में आ, क्या थी सारी बातें और अब क्या संशोधन किया गया है ना। इतना लिख देंगे तो I think काफ़ी होगा। वैसे इसमें बहुत कुछ लिख सकते थे बट फिफ्टी वर्ड्स में अपन इससे ज़्यादा मामला नहीं डालेंगे इसमें, क्योंकि हमारे पेपर बहुत लेंदी होते हैं और पेपर सलटने में नहीं आते, तो हमें ज़रूरत है कि बस हम अच्छी अच्छी मेन मेन चीज़ें लिखें जो ज़रूरी है, ठीक है। बाकी और क्वेश्चंस के लिए भी टाइम भी बचाना पड़ता है और हाथ भी दुखने लगता है, तो स्पीड भी बनाकर रखनी पड़ती है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं। महामारी संशोधन अधिनियम, महामारी रोग अधिनियम 1897 में आया था। बम्बई में बुबोनिक प्लेग बीमारी आई थी, उसके लिए लगाया गया था। संपूर्ण भारत में पहली बार यह मार्च 2020 में लगाया गया और महामारी रोग अधिनियम में आ, संशोधन किया गया 2020 में अप्रैल में, जिसमें स्वास्थ्य कर्मियों के साथ अपराध को गैर जमानती और संज्ञेय अपराध माना गया था। और इस अधिनियम के मूल रूप में क्या था कि महामारी से महामारी के प्रकोप से बचने के लिए यात्रा करने वालों का निरीक्षण करना, संक्रमितों का अलगाव करना और अन्य भी कई तरह के प्रतिबंध लगा सकते हैं जो भी सरकार चाहे, ठीक है, उस रोग से बचाव के लिए। तो ये था दोस्तों महामारी रोग अधिनियम। ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है, ईजी सा क्वेश्चन है। बस ये याद रखना है क्या था, कब आया था, क्यों आया था, कब संशोधन किया था, भारत में अब कब लागू हुआ और क्या है इसमें और क्या इसमें अभी सुधार किए गए हैं। तो I hope कि दोस्तों ये मेंस आंसर राइटिंग आपकी मदद कर रही होगी कहीं ना कहीं। और अगर आपको लगता है कि आपके लिए वैल्यूएबल है, थोड़ी सी भी हेल्प कर रही है आपकी, तो आप लोग वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी अगर कोई सुझाव सलाह देना चाहे तो कमेंट बॉक्स ओपन है। वीडियो की अगर पीडीएफ आप लोग चाहते हैं तो टेलीग्राम पे जाके उसे फॉलो कर सकते हैं। डेली की पीडीएफ वहाँ पे आ जाती है। और टेलीग्राम पे जाएंगे कैसे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, वहाँ जाके टेलीग्राम चैनल पे डायरेक्ट आप पहुँच सकते हैं। बाकी वीडियो देखने के लिए thank you so much.